हाई एवरीवन गुद मॉर्निंग वेलकम बैक तो माई चैनल तो आज है सेटरड़े सुबह के बज़ रहे हैं पॉने दस है पानी जल्दी चाहिए पानी जल्दी चाहिए नहीं पानी साड़े आट बजया था जब मैं उड़ गी थी न उसके पाद आया था पानी तुम ने क् बंद कर देते हैं तुरा मंदर चले गए पर भी चला गया पानी जब कुड़ा फैंकने कहते थे न तब चला गया था वह हमारा दूद उबल गया शिट कहाणी घरगरगी मैं बना जही हूं सेविया सुपर सुपर ब्रेडफस्ट के लिए यहां पर बने कजुबडाम जो है कट कर लिया है और यह किशमिश रखिए और यह सेविया काजु पढ़े पर कोल के रखा है पर पहले इनको कर लेते हैं प्राया सब कुछ काजु बडाम और सेविया लिमे प्रणी गयस पर चाय को बंद कर देते हैं क्यूंकि चाय बहुत बादा कड़ चुकी है और मैं गी गीजा का पानी तालने लगी ते लिए लगते हैं गाय कांगी अच्छी में बेवज़े कंगी लगाता है क्यों? तो चेटा पर चाता है नेचे गंट शल्यातीन दूर्ख जाकती है कई बाद को लेद धीज़ेँ इन आखेशो अच्छी में सब्सक्राइए मैं दौची में सब्सक्राइब्स हम कहां कई दोज़ोゃाई रजक है हता मतसकी अच्राइब क्यों रिल्ता हो क्या बना रहे हैं? सेवाइया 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 चाम्या यह तबसे लेकर कार्टून देख रही है तबसे एक बार भी नी रोही है आपको फटें में आपने बार्टू अलो अलो और देख को ले नहीं हालो आपने बारटू तो यहां पर हमारी चुसेमिया है वह मैं भून रही हूं गी में गी लाल दिया था मैंने और उसके बाद यह काजू बदाम डाल दिये थे बहुत सारी सेमिया पहले से रोस्टेड भी आती है और फिर भी लेकिन फिर भी अगर पहले से रोस्टेड और घी में अगर थोड़ा सा और रोस्ट कर लो तो खुद की तसल्ली के लिए मुझे ऐसा लगता है तो बस इनको मैं ब्राउन कर लूँगी अच्छे से और यह देख यह पूरा बर जाता उपर तक तो अच्छे से रोस्ट कर लिया उनको मेसी में डाल दूंगी और थोड़ी दर के लिए इसको पकाते रहेंगे और मैंने इसमें चीनी भी आड़ करती थी जो कि मैं बताना भूल गी थी आप लोगों सा शेयर करना भूल गी थी मैंने चीनी इसमें और भी वे रहें तो दूद्ध जब आले शथे वॉ मिआ चेनी अuit की थी हश्लागी की बेर दून्च के тाइम हमारे पर अस सब्सक्तुराम बहुत ही और बहुत ही था जाता है और स्वराइब लंच का कोई टाइम नहीं रहता है लंच फिर हमारा तीन बजे चार बजे इस तरीके से होता है तो बस ये पैन जो है इसको डालनूंगी में धोने के लिए और सेमिया जो है इनको साथ ही साथ चलाते भी रहेंगे और देखते रहेंगे अधरवाइस नीचे चिपकना शुरू को मियाकर चलाता है तो बस पकने के लिए छोड़ देंगे इसको जब एक तक फोड़ा जैसा हो जाएगा तब सेमिय को पकाते रहेंगे और सेमियों के बनाई है इसलिए मैं शेयर कर रहरा हूं आप लोगों के साथ और संब मेरा कोई मोटिव नीए तो montysey खा रही हूं क्योंकि सेविया तो सब लोग बनाई लेते हैं और होता है कई लोगों को नहीं भी आती है बनानी तो उनको एक आइडिया मिल जाता है तो यह जो दाख है यह मुझे हमेशे डर रहता है क्योंकि एक बार दाख डालने से जो यह दूद है फट चुका है मुझसे क्के मैं पेसे उसके बार दाख करता हूं के लिए कि इसको Ha Cette इंड करता है तो फेर पूरी इरन इनत खराब करने शारी कि पहले ही से एफटी बनाव जाए और मुझे बढ़ी आतता से शरी जाते हो सुनलकित में और हमेसे क्रONE क्राइस तो बस हमारी जो सेमिया है वो हो जाएगी 2-4 मिनिट में रेडी क्योंकि जब यह रोस्ट हो जाती है तो इनको पकने के लिए उतना साथा टाइम नहीं लगता है बस ही होता है कि थोड़ी सी दूद में में मिक्स हो जाए तो यहां पे यह देखो इसको हम थोड़ा सा पका ले यह कम कर दें संद्स की और मैं कि आपकी केष्डेश्टी पीत खाने के लिए पॉली आप की तरीके से बकता है बुझाद के कटी जब दूद्भर पीना पसंद नहीं करते हैं दूद्ध पीते हैं बस अपने लिए ले ले लेती हूं इनको में ने दे दिये नीरज को दे दिये चाय अपने ली डाले तू चाय पी लेती है फिर उसके पाद देखते हैं किया प्रोग्राम होता है बाली खुल गए, दो बच गए, दो बच के नौ मिनिट हो गए, लेंच रेड़ी है, बस चावल बन रहे हैं, चावल आज हम बना रहे हैं, खुले पतेले में, और बारिश हो चुकिया, इसका मतलब, वो मिट्टी की खुछ बुआती है ने, एक दम बैसी वाली, खुछ हैं, आज हमze में बनाई है, मलका की दाल, और मलका की दाल को क्य भुते हैं, मसर की दाल हैं, वो बनाई हैं, और बने हैं, चावल बनी रहे हैं, और दें तडव के बनाया है तो चलो मैं दिखाते हूं आपको मसल हूं ये देखू पहले दोपर देख लो बादल और ये हवा चल रही है अब चली हवा, गर्म यार बहुत ही जादा my rear बहुत ही जादा हाँ बारिश हो गया गाड़ी भी पूरी बूंदों से और यहां दिखाते हो बाइक, यह देखो, बाइक इंगिली पड़ी है, बारिश हल्की फुल्की सी पूंदा बांदी तो अभी भी लगी हुई है, तेज बारिश नहीं है, लेकिन बादल बहुत जोर जोर से गरज रहे है, बड़ा अच्छा मौसम है, और अब ऐसी ही रहने वाला है, तीन-चार दिल तक, धेखो, ठंडी-ठंडी हवा चल रही है, बड़ा ही अच्छा लग रहा है, अंदर तो कीचन में ऐसा लग रहा है, जैसे बटी एकदम, तपी नहीं होती है, वैसी, यहां पे ठंड़-ठंडा मौसम होता है, औ यहां पर दो-तीन दिन से ऐसी एक्स्ट्रेम लेवल की गर्मी फीन ही यहां पर होती जादा, और यह वाले पेड़ने देखने में अच्छा लगते हैं, यह पर इससे इतना कूड़ा डलता है, इतना कूड़ा, मतलब लीचे बड़ा, यह दिखाती है, यह उतना ही जादा, गंदिकी फैल जाती है, और अमरूद कभी अब लगने वाले पेड़ में हरे हरे वो आ रहे हैं, लग रहे हैं चोटे-चोटे से, पर यहां पर बंदर खा जाते हैं, हमारे तो हाथ ही आते हाथ आने से पहले ही बंदर निटा जाते हैं, और अब यहां पर बंदर ही रहेंग बारिष शुरू होगी, गाड़ी पे आवाज आएगी बारिष बारिष शुरू होगी, अंदर चानते हैं, भीगते नहीं है न, ऐसे में भीग रहे तो बीमार बचाएंगे, चले, लंच करते हैं, तो ये देखो, लंच जो हमारा रेडी हो गया है, ये है सैलर्ड और ये और साथ ही साथ मैंने बनाई है मलका की दाल, यानि कि मसूर की दाल, मलका मसूर की दाल बनके रेडी है, और ये मैंने इन लोगों की बलेट लगा दी है, इन सब लोगों की बलेट मैंने लगा दी है, क्योंकि उर्भी को एक टाइम पर पकड़ना पड़ता है, तो एक बंद जो एकल बारिष्ट। जा उपर जा किया थापमे नहीं जापफे ए जापमे थापमे disturbance यहां पर ओले रहे हैном something फरे किशा भारिष ऐंहां नहीं छीपनाए Global से detta कां पारिष है हुरु वीज़ गप्षेट है? शीलागे हो रहे हैं? शीलागे हो रहे ही? अब चाविज जाब को लाइए? और यह असके जोगे ना? तो यह जोगे थैं Oh My God! दो फील सकेर्ड दे लिब बबे बड़े पड़े लिए है। नही पारिष तो भी भी थेस है बट। यह देखे सर्चीम करके दिखे कि नहीं बड़े पारिष टेखे हैं। मारु तुह टूला लिपी पारिष लिए लिए देव हुपटर आये ना। एक प्रमाइक वारिच लगे रेगां तो अभी अंधेर कि अंदेर इसने है क्योंकि लाइट और ने और छत पे ने तो जोड़र की आवाजे आ रही है कि वले पढ़ुख है न तो जो चछत पर भी आवाज आ रही है कि अली पर झाले के जो है फिफ से शुरूव हो कि अव्ले और वबिजो का बहुत भुछ है व्ले पाद रहे माज़ी इदो परोट कि इतने बड़े व्ले पड़े है तो जाड़ी दो व्ले के लिए तो गारी को कि ब ceram Bi बraw कि अला जर य gevा ऐन कि भुल मसे हम से थे अ ऐफ pollen सुवड़ नान कि बसकता हुआने उ हर दो几ht सब हर कि अ». कि बसकता हुआ बोड़ लगना के तरा बार बोला गट्टू अचुक्चाप शोई है कुंकि मौसम थन्दा थन्दा होगे न एक दम चुक्चाप लेती है अनन गट्टू अनन गट्टू पिल्कुल नहीं रोरी कुछ भी नहीं तो अभी हो गए है शाम की साड़े साथ साथ बचके बीस मिनट हो है साड़े साथ होने वाले और यह जब उड़ जाती है न तो इसी तरीके से फिर गोद भी सोती है और अभी भी बाहर मौसम इतना खराब है न इतना भैंकर खराब है कि मैं आपको बता नहीं सकती है अचानक से ऐसा मौसम होना एकदम से चेंज हो गया मौसम वैसे तो हिमाचल में और जगह मुझे नहीं पता पर अब थी रेन आज बारिश का था लेकिन इस तरीके की बारिश होगी यह किसी ने नी सोचा था इतनी खतरनाग बारिश उस टाइम की बारिश लगी हुई है यह अबी तक आइधिंक देर्ड़ बजे तो ऐसे हलकी फुलगी बूना बांती हुई थी फिर दो बजे के बाद दो डाई बजे के बाद बहुत बयानक बारिश बहुत बयानक और अभी और बातल कैसे गरज रहे ना एकदम जैसे गरज रहे तो पीच में गैप निया रहा आब के इस इतना मौसम खुराब है मैं ने सोचा कि इससे पहले लाइम चली आए क्यूढ की तब से लेड़ लेक혁ति ति बार लेड जा चुकी तो मैंने सोचा कि इससे पहले कि लाइम चली जाए और फोन की जो बैटरी है वो डाट हो जाए यह लाइट ना हो तो फिर अंदेरे में मैं क्या शूट करूँगी है न तो मैंने सुच है इस व्लॉग को कर लेती हूँ मैं यही पे एंड तो बताना मुझे कैसे लगए यह व्लॉग वैसे तो मैंने वो शॉट्स डाल दिये थे जो बारिश के तो बहुत से लोगो रहे हैं यहा करना कमेंट करना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और आज सैटरड़े हैं हाँ सैटरड़े है आज चुट्टी थी नेरेश की भी और वह भी दूद लाने के लिए तो बाहर बारिश हो रही है तो इसलिए गाड़ी लेके जाना पट रहा है दरवाइस बच बचे भी अगर पिस पliśmy में बीमार यह दूद चल रही है बिमारी की फिर बीमार यह दस बात कि लहाइगर ना फिर घर प देखने लात अन्य और चलिए वडियो को यह फैंट करते हैं लाइक जरूर करर जयाना शेयर कर देना शेयर करते लिए तो आप करते नियों खैर पर फिर भी मैं बोल दे तूंकि कर देना मिलते हैं नेक्स वीजियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर